अगर आप चाहते हो अपने लाइफ में बड़े बड़े मुकाम हासिल करना, बड़ा आदमी बनना, खूब पैसे कमाना, खूब Success हासिल करना और अपने लाइफ से जो भी आपने सोचा है उन सभी को अचीव करना, तो आपको कुछ अपने अंदर डिसिप्लिन बनाने होंगे, कुछ रूल, कुछ फॉर्मूलेज डेवलप करने होंगे। ये फॉर्मूले ही आपको बड़ा बनाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं Surendra gusain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल DOTNET Institute में। और आज के इस वीडियोस में आपके लिए 11 ऐसे फॉर्मूले, ऐसे सूत्र लेके आया हूं Success हासिल करने के, जिनको अगर आप अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करेंगे तो 100% आप किसी भी काम में Success हासिल करेंगे और बड़े आदमी से बड़ा पैसा और बड़ा रुतबा आप अपनी लाइफ में जरूर बनाएंगे। कोई भी सक्सेसफुल पर्सन है, उन सभी के अंदर ये 11 की 11 Habits आपको जरूर मिलेंगी, जिनको मैं कहता हूं 11 रूल्स या 11 सूत्र, 11 formulas Success को पाने के। जी हाँ स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में आपके लिए लेके आए हूं 11 ऐसे फॉर्मूले जो आपको हर हाल में Success दिलाएंगे। जी हाँ, कैसे भी सिचुएशन हो, अगर आपने अपने अंदर इन 11 Habits का डेवलपमेंट कर लिया, अपने अंदर इन 11 सूत्र को बना के रख लिया, तो आप किसी भी सिचुएशन में, किसी भी काम में बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं और बेहतर रिजल्ट निकाल सकते हैं। तो पेन और पेपर लेके रेडी रहिए, नोट डाउन कीजिए। इस वीडियो में लाइफ चेंजिंग 11 सूत्र, 11 formulas आपको दे रहा हूं जो आपको हर हाल में Success दिलाएंगी। नोट डाउन कीजिएगा। नंबर 1 है आपके पास में उत्साह। उत्साह, जी हां, एक्साइटमेंट। लाइफ में अगर कोई उत्साह नहीं है, एक्साइटमेंट नहीं है, तो कुछ करने का मन नहीं करता। तो अगर लाइफ में कुछ भी करना है ना, तो सबसे पहले आप ये देखिए आपके लाइफ में क्या एक्साइटमेंट है। अपनी लाइफ में सबसे पहले एक्साइटमेंट लेके आइए। एक्साइटमेंट, उत्साह ही लाइफ में आपको कुछ नई एग्रेसिवनेस को, नई अपॉर्चुनिटी, नई हैप्पीनेस और कुछ करने का जो है एक अच्छा मोटिवेशन देता है। तो सबसे पहला फॉर्मूला है उत्साह। लाइफ में एक्साइटमेंट का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो लाइफ में अगर बोरियत है ना, कोई एक्साइटमेंट नहीं है, तो ढूंढिए यार कहां से निकल सकती है, क्या करना चाहते हो लाइफ में, क्या हासिल करना चाहते हो, और उसमें निकालिए एक्साइटमेंट, उत्साह, उसमें अपना पूरा हैप्पीनेस, पूरा उत्साह जो है वो उसमें बनाइए। तो ये पहला सूत्र है लाइफ में Success पाने का। नंबर 2 है आपके लिए व्यवस्था। जी हाँ, लाइफ में अगर ठीक ठाक तरीके से व्यवस्था है ना हो, मतलब अरेंजमेंट्स, अगर हम देखें कोई भी बड़ा काम करते हैं और उस काम में अगर हमने प्रॉपर अरेंजमेंट के साथ में अगर हमने उसको नहीं किया है, तो वो एक व्यवस्था पूरी तरह से खराब हो जाती है।
तो अगर उस काम की पूरी व्यवस्था खराब हुई because of आपने उसके लिए एक अच्छे अरेंजमेंट नहीं किए, तो यही चीज हमारी लाइफ में भी लागू होती है। अगर आप अपनी लाइफ में कुछ बड़ा हासिल करना चाहते हो तो उसके लिए आपको सबसे पहले उसकी व्यवस्था करनी पड़ेगी, उसके अरेंजमेंट्स करने पड़ेंगे। अपने लाइफ में व्यवस्था नाम का ये वर्ड डेवलप करना होगा और ये हैबिट डेवलप करनी होगी, तब आप अच्छे रिजल्ट निकाल पाएंगे। नंबर थर्ड फॉर्मूला है खुद को व्यवस्थित करना। जी हां, ऑर्गेनाइज योरसेल्फ। लाइफ में जो कुछ भी आप हासिल करना चाहते हो सबसे पहले उसमें आपको अपने आप को व्यवस्थित करना पड़ेगा, अपने आप को ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा, अपना टाइम टेबल, अपना शेड्यूल प्रॉपर रखना पड़ेगा। अगर आप बहुत ज्यादा लेजी हैं, बहुत ज्यादा अनडिसिप्लिन हैं, बहुत लेट, रात को बहुत देर देर तक सोते हो, सुबह बहुत ज्यादा लेट उठते हो, ऑफिस हमेशा लेट पहुंचते हो, कोई भी काम को बहुत ज्यादा टालने की आपकी आदत है, तो ये एक फेल्यूर वाले इंसान की हैबिट है। एक जो लाइफ में हर जगह फेल होता है उस आदमी की ये पहचान है। लेकिन आप चाहते हो अगर विनर बनना, सक्सेस होना, तो आपको सबसे पहले अपने लाइफ को व्यवस्थित करना पड़ेगा, अपने लाइफ में ऑर्गेनाइजेशन, अपने लाइफ में अपने लाइफ को ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा, ऑर्गेनाइज योरसेल्फ, अपने आप को व्यवस्थित करना पड़ेगा। कोई भी काम कर रहे हो उसमें डिसिप्लिन का होना, व्यवस्था का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो नंबर थर्ड था अपने आप को व्यवस्थित करो। नंबर फोर है आपके लिए धन का सदुपयोग। जी हां, लाइफ में अगर कुछ बड़ा करना है तो जो भी पैसा आपके पास है, जितना पैसा भी आपके पास है, उसका सही तरीके से यूज करना आपको आना चाहिए। अगर आप लाइफ में अपने पैसे का सही तरीके से यूज करना आपको नहीं आता है तो आप कभी भी बड़ा आदमी नहीं बन सकते, आप कभी भी बड़ी चीजें हासिल नहीं कर सकते और आपके पास में कभी भी पैसा नहीं रुक सकता। तो आपको धन का सदुपयोग करना आना जरूरी है। कहां पे आपने अपना पैसा खर्च करना है, कहां पे जरूरी है खर्च करना, वहीं पे खर्च कीजिए। जहां पे जरूरत नहीं है वहां पे बचा के रखिए। जितना ज्यादा पैसा आप अपने पास बचा के रखेंगे उतना ज्यादा आपका कॉन्फिडेंस और लाइफ की हर चीज आपके लिए स्ट्रांगली आपके साथ में रहेंगी। तो ये जो धन है ना, ये हमें लाइफ में बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस देता है। जब आपके पास में अच्छा खासा पैसा होता है तो रात को नींद बड़ी अच्छी आती है, टेंशनें बहुत कम होती है और हर किसी सिचुएशन से लड़ने की ताकत भी ये आपको देता है। तो सही तरीके से यूज कीजिए अपने पैसे का, धन का सही उपयोग करना बहुत ज्यादा जरूरी है। नंबर फिफ्थ है ईमानदारी। जी हां, ऑनेस्टी। लाइफ में कैसे भी रहें, कैसे भी सिचुएशन में रहें, ईमानदारी बहुत काम की चीज है। अगर आप शॉर्टकट ढूंढते हैं और आप चाहते हैं कि थोड़ा सा बेईमानी करके मैं अगर बड़ा आदमी बन जाऊं, तो आप ना शॉर्ट टर्म के लिए बड़ा आदमी बनेंगे। शॉर्ट टर्म के लिए, कुछ ही दिनों के लिए, कुछ ही समय के लिए ही आप बड़े आदमी बन पाएंगे, उसके बाद एकदम से लुढ़क के नीचे आ जाएंगे।
तो ऑनेस्टी और ईमानदारी ये एक ऐसी आदत है, एक ऐसी कला है, अगर लाइफ में लंबे टाइम तक सक्सेस हासिल करनी है और पीढ़ी दर पीढ़ी, जनरेशन बाय जनरेशन अगर आप चाहते हो ग्रोथ करना, सक्सेस हासिल करना, तो अपने अंदर ईमानदारी की ये हैबिट जरूर बना के रखिए। ऑनेस्टी को डेवलप कीजिए, जो भी काम कर रहे हो उसको बड़ी ईमानदारी से कीजिए। ईमानदारी ये बहुत ही काम का गुण है और काम की हैबिट है। हमेशा ईमानदारी आपको ऊपर की तरफ ही ले जाएगी, आगे की तरफ ही ले जाएगी। कुछ टाइम के लिए आप अपनी ईमानदारी की वजह से कुछ नुकसान अपने लिए कर बैठोगे, लेकिन जब दूसरे वाले को रियलाइज होगा यार वो बंदा सही था, तो लौट के फिर आपके पास ही आएगा। तो आपकी ईमानदारी कैसे भी सिचुएशन हो, अपनी ईमानदारी से नहीं हटना है। ये ईमानदारी वाला वर्ड ऑनेस्टी एक ऐसा वर्ड है जो लाइफ में आपको बहुत अच्छी चीजें देता है। तो नंबर फिफ्थ पे है ईमानदारी, ऑनेस्टी। नंबर सिक्स सूत्र और नंबर सिक्स फॉर्मूला है लाइफ में सक्सेस होने का, लाइफ में बड़ी चीजें अचीव करने का, वो है प्रशंसा। जी हाँ, एप्रिसिएशंस। दूसरों लोगों की प्रशंसा करना। जो आपकी टीम में जो भी मेंबर हैं, जो आपके साथ में जुड़े हुए हैं, उन लोगों की थोड़ा तारीफ कीजिए, थोड़ा उनका मोटिवेशन कीजिए, थोड़ा उनका उत्साह बढ़ाइए, तो उनको थोड़ा हैप्पीनेस दीजिए। उनको प्रशंसा जितनी ज्यादा आप दोगे, उनके काम में जो भी छोटी-छोटी अचीवमेंट्स उन्हीं, उन्होंने करी हैं, उसके ऊपर अगर आप उनको अप्रेजल दोगे, उनका एप्रिसिएशन करोगे, उनका उत्साह बढ़ाओगे, तो वो आगे आपके लिए दुगना काम करेंगे, वो आगे आपके लिए और ज्यादा काम करेंगे और आपको अपना रोल मॉडल मानेंगे, आपको अपना लीडर मानेंगे, आपको अपना टीम लीडर मानेंगे, आपका अपना प्रशंसक मानेंगे। जो भी आप उनके लिए कर सकते हो, मतलब आप उनके दिल में एक छाप छोड़ेंगे। तो जब भी आप अपने टीम में जो भी आपके मेंबर्स हैं, घर में हैं, आप छोटे भाई बहन, दोस्त, फ्रेंड्स, कोई भी अच्छा काम करता है ना, उसको अप्रेजल कीजिए, वेल डन यार, वेरी गुड यार, क्या किया है तूने, ये तो बहुत बेहतरीन है, बहुत बेस्ट। तो एक तरीके से आज की डेट में हर किसी को तारीफ सुनने की आदत होती है, और अगर आप किसी की तारीफ करते हो, किसी की प्रशंसा करते हो, तो वो उसके दिल में आप अपने लिए जगह बनाते हो। तो it is the best habit. Number six, किसी का भी जो है प्रशंसा कीजिए, उसको उसका अप्रेजल दीजिए। नंबर सेवन हैबिट है आपकी हेल्थ। जी हाँ, हमारी हेल्थ, हमारा स्वास्थ्य। देखो, कोई भी काम हम तभी अच्छा कर पाते हैं जब हम फिट रहते हैं, जब हम स्वस्थ हैं। अगर हमारी तबीयत थोड़ी सी खराब हो जाए, थोड़ी सी फीवर आ जाए, तो आप देखते होंगे कि आपका ध्यान किसी और नहीं जाता, बल्कि कोई भी आपका लाइफ में कितना इंपॉर्टेंट मेंबर क्यों ना हो, आप उसके लिए भी थोड़ा लीनियंट हो जाते हैं, आप उसके लिए भी नहीं सोचते उस वक्त, क्योंकि हमारी हेल्थ हमारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। वो बोलते हैं ना, लाइफ में हमारा जो सबसे सच्चा दोस्त है, हमारा जो सबसे सही और सबसे सच्चा दोस्त जो हमेशा हमारे साथ में रहता है, हमारा साथ कभी नहीं छोड़ता है, चाहे कैसी भी सिचुएशन हो जाए, वो हमारा शरीर है, वो हमारी बॉडी है। हमारा शरीर हमेशा हमारे साथ में होता है, अच्छे काम में, बुरे काम में, दुख में, सुख में, सब में हमारा शरीर हमारे साथ है। तो यही तो हमारा सबसे अच्छा दोस्त हुआ।
तो अगर आप अपने शरीर को अपना दोस्त माने और उसके अकॉर्डिंग उसके साथ में उसका ध्यान रखें, उसका देखभाल करें, उसकी जो है अच्छे से उस पर काम करें, तो आपका स्वास्थ्य ही आपको सबसे बड़ा Success दिलाएगा और आप कोई भी बड़ी अचीवमेंट तभी कर सकते हैं जब आप फिट रहते हैं। तो नंबर सेवन, आपको ध्यान देना है अपने स्वास्थ्य के ऊपर। नंबर एट फॉर्मूला है खुशी। जी हाँ, हैप्पीनेस। लाइफ में देखिए एक हैबिट, अगर आपकी एक ऐसी हैबिट है कि आप हमेशा अपने फेस में हैप्पीनेस रखते हो, आप हमेशा चाहे जैसे भी सर्कमस्टेंसेस है, जैसे भी हालत आपके साथ में गुजर रहे हैं, आप उनको फेस में दिखाने का फायदा क्या? अगर आप अपने इमोशन को अपने फेस में आने दे रहे हो तो इसका मतलब आप दूसरे को बता रहे हो, दूसरे को आपके इमोशन से पता चल जाता है कि आप इस वक्त क्या सोच रहे हो। तो कैसे भी सिचुएशन हो, अगर आप अपने इमोशंस पे कंट्रोल कर लो और आप अपने फेस में हमेशा हैप्पीनेस बना के रखो, खुशियाँ बना के रखो, तो ये खुशी जब आप जितना ज्यादा अपने फेस पे दिखाएँगे, आपके तरफ उतनी ही खुशियाँ वापस आएँगी, उतनी ही चीजें वापस आपको आएँगी। जैसे बॉल आप वापस फेंकते हैं ना, तो वापस बाउंस बैक करके हमारी तरफ ही आती है। तो जितना आप खुशियों को दूसरे की तरफ फेंकोगे, उतनी तरह उतनी ही आपकी तरफ भी वो आएँगी। तो हैप्पीनेस, खुशी बहुत ज्यादा जरूरी है, इसको भी अपनी लाइफ में एड ऑन कीजिए। नंबर नाइन हैबिट है विनम्रता। जी हाँ, पोलाइटनेस बहुत वेल डन क्वालिटी है, बहुत ही बेस्ट क्वालिटी है। कैसे भी सिचुएशन हो, हर किसी के साथ में बहुत विनम्र तरीके से व्यवहार करना, बहुत शांत तरीके से पेश आना, बहुत पोलाइटली किसी को जो है वो डील करना, वो कितना अच्छा लगता है। ऐसे नहीं कि किसी ने कुछ भी बोला आओ जी भड़कड़ाते हुए तू क्या मारेगा मैं मारता हूं, ये this is a wrong way. ऐसे नहीं, पोलाइटनेस सामने वाला कितना ही गुस्से में क्यों नहीं आपसे बोल रहा है, अगर आप अपनी पोलाइटनेस दिखाते हुए उसको आंसर करेंगे तो वो एक बार बोलेगा, दो बार बोलेगा, आप उसी रिदम और उसी पोलाइटनेस के साथ में उससे डील कर रहे हो तो दो तीन मिनट में ही वो शांत हो जाएगा। कुछ ही समय में वो बिल्कुल शांत हो जाएगा, उसका गुस्सा बिल्कुल गायब हो जाएगा। लेकिन अगर सेम वही चीज जो आपके साथ कर रहा है वही आप भी करोगे तो चीजें बढ़ेंगी। आप भी अगर वो आग है और आप भी अगर आग का ही काम करोगे तो आग बहुत डेंजरस रूप लेते हुए सबको खत्म कर देगी, उसको भी और आपको भी। लेकिन आग और पानी, अगर दूसरा वाला आग है तो आप पानी बनने की कोशिश कीजिए। तो विनम्रता, पोलाइटनेस एक ऐसी क्वालिटी है, एक ऐसा गुण है जिससे आप जीवन में बड़े-बड़े मुकाम हासिल कर सकते हो। तो जितने भी बड़े महान लोग हैं, आप उनको अगर देखें तो उनकी पोलाइटनेस कितनी अच्छी होती है कि कोई भी उनको अगर पत्थर उनके ऊपर फेंकता है तो वो उसको भी बड़े आराम से स्वीकार कर लेते हैं। पोलाइटनेस।
इस पे जरूर काम कीजिए। नंबर टेन हैबिट है जो आपको एग्जैक्टली कैसे भी, मैं आपको जो दे रहा हूं, कैसे भी हालतों में, कैसे भी सिचुएशन से अगर निपटना है और सक्सेस होना है तो ये अलेवन सूत्र, अलेवन फॉर्मूले आपको लाइफ में बहुत अच्छा मुकाम दिलाएंगे। नंबर टेन पे है आपके लिए बिलीव, विश्वास। किसी पे भी विश्वास करना जरूरी है। आज की डेट में अगर आप किसी पे विश्वास नहीं करेंगे तो आप अच्छा काम नहीं कर पाएंगे। अगर आप हर किसी को गलत नजर से देखेंगे, हर किसी को के ऊपर शक करेंगे, तो आप उससे ज्यादा दुख तो अपने आप को दे रहे हो। आप हमेशा अपने आप को स्ट्रेस में रख रहे हो, हमेशा अपने आप को टेंशन में रख रहे हो। तो विश्वास कीजिए दूसरे के ऊपर, ठीक है, उसके ऊपर विश्वास कीजिए। अगर आप उसी के ऊपर विश्वास करेंगे तो वो भी आपका विश्वास नहीं तोड़ेगा। आज की डेट में दूसरा भी यही चाहता है कि सामने वाला अगर आपको रिस्पेक्ट दे रहा है, विश्वास कर रहा है, तो उसका विश्वास खराब ना हो आपके ऊपर। तो ये चीज आपको बनानी पड़ेगी अपने टीम मेंबर के साथ, अपने टीम में जितने भी काम करने वाले हैं, जो भी आपके कलीग्स हैं, घर में हो, ऑफिस में हो, स्कूल्स में हो, कॉलेजेस में हो, थोड़ा सा विश्वास कीजिए, ठीक है। तो अगर आप विश्वास करेंगे तो वो भी आपके ऊपर विश्वास करेगा और आपका एक अच्छा रिलेशनशिप जो है वो डेवलप होगा। तो ये भी एक बेस्ट हैबिट है लाइफ में सक्सेस होने के लिए। और आखिरी हमारी जो हैबिट है वो है पक्का इरादा। कुछ भी करना है उसका बिल्कुल डिटर्मिनेशन, बिल्कुल पक्का इरादा, एक बिल्कुल स्ट्रांग इंटेंशन का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। पक्का इरादा, किसी भी काम को करना है उसमें आपका पूरा फुल डेडिकेशन, पक्का इरादा आपको दिखाना पड़ेगा। मतलब आपका स्ट्रांग इंटेंशन के साथ में अगर आप किसी भी चीज को करेंगे तो आप उसमें जरूर सक्सेस हासिल करेंगे। तो ये थे Students आपके लिए अलेवन formulas, अलेवन सूत्रा लाइफ में किसी भी सिचुएशन में आपको ये सक्सेस दिलाएंगे। बट इनको सुन के और समझ के ही कुछ नहीं होने वाला, आपको इनको लाइफ में इंप्लीमेंट करना होगा। अगर आपने पेन और पेपर लेके ये सारे क्वालिटीज, ये सारे गुण अगर नोट डाउन कर दिए हैं तो एक एक करके इनको पढ़, पढ़िए और एक एक करके अपने लाइफ में इंप्लीमेंट करना शुरू कीजिए। देखो, नॉलेज आज के डेट में एजुकेशन, एजुकेटेड लोग इतने सारे होते हैं, लेकिन उनमें से कितने ही कम लोग हैं जिन्होंने उस एजुकेशन को अपने लाइफ में उतारा है। अगर हिंदुस्तान में या दुनिया में जितने भी एजुकेटेड लोग हैं वो सभी लोग उस एजुकेशन को अपने लाइफ में अगर उतार के उसके ऊपर काम करें तो संसार कितना अच्छा और कितना खूबसूरत हो जाएगा। ये जो है कलयुग नहीं, सतयुग बहुत जल्दी बन जाएगा। बट ऐसा हम करते नहीं हैं। तो ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो नॉलेज है, जो शिक्षा, जो ज्ञान आपने लिया है, उस ज्ञान को सबसे पहले अपने ऊपर इंप्लीमेंट करना। सबसे पहले हम खुद को बदल सकते हैं, दूसरों को बदलने की तो हम बहुत बाद में सोच सकते हैं और दूसरों को बदलने की जरूरत भी नहीं है। अगर आपने अपने आप को बदल दिया तो आपको देख देख के वो खुद भी बदल जाएंगे।
तो ये थे Students आपके लिए 11 formulas जहां पे आप लाइफ में हर तरीके की सिचुएशन में Success हासिल कर सकते हो। बाकायदा आप इनको इंप्लीमेंट करो। I hope आप ऐसा करेंगे। अगर आप लाइफ में Success चाहते हैं तो अच्छे क्वालिटीज और अच्छे गुण्स को हमेशा लाइफ में इंप्लीमेंट हमें करना चाहिए। I hope आपने वीडियो पसंद आई होगी और आप इसे लाइक एंड शेयर जरूर करेंगे और कैसे ये क्वालिटीज आपको लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।